दोस्तों, अगर आप भी shikhar dhawan को एक बेहतरीन बल्लेबाज मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, टी ट्वेंटी सीरीज में तो भारत को जीत मिल गई है, लेकिन न्यूजीलैंड के दौरे पर अभी भी टीम इंडिया के लिए काम आधा ही पूरा हुआ है और आधे को पूरा करने की जिम्मेदारी टीम इंडिया के गब्बर shikhar dhawan के कंधों पर है। जी हां दोस्तों, अब न्यूजीलैंड दौरे पर टी ट्वेंटी क्रिकेट से हटकर सभी फैंस में वनडे क्रिकेट का रंग चढ़ेगा, जब shikhar dhawan की कप्तानी में एक बदली हुई PLAYING ILEVEN के साथ पचास ओवर में धमाल मचाने के इरादे से उतरेगी भारतीय क्रिकेट टीम। हालांकि दोस्तों, पहले वनडे में समय बाकी है, लेकिन BCCI की तरफ से टीम इंडिया की PLAYING ILEVEN को लेकर एक बड़ा ऐलान कर दिया गया है, जिसमें कई नए नामों की वापसी हो रही है, तो कुछ टी ट्वेंटी के स्पेशलिस्ट खिलाड़ियों को बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। तो किस किस खिलाड़ी को PLAYING ILEVEN में मिली जगह और BCCI ने कैसे बदली है भारत की PLAYING ILEVEN, वो सब आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, shikhar dhawan और हार्दिक पांड्या में कौन बेहतर कप्तान है? कमेंट में जरूर बताइए। दोस्तों, एक नए नवेले कप्तान हार्दिक पांड्या के नेतृत्व में यंगिस्तान ने जहां शान से न्यूजीलैंड में तिरंगा लहराया है, वहीं पर अब टीम इंडिया के गब्बर यानी shikhar dhawan भी न्यूजीलैंड में जाकर धावा बोलने को बेताब हैं, क्योंकि जहां अभी एक सीरीज खत्म हुई है, इसके फौरन बाद न्यूजीलैंड के खिलाफ वनडे क्रिकेट का रोमांच वापस लौट रहा है। पच्चीस नवंबर को ऑकलैंड से तीन मैचों की वनडे सीरीज की शुरुआत हो रही है, जहां पर टी ट्वेंटी के कप्तान हार्दिक पांड्या करेंगे आराम, वहीं धवन होंगे ओ डी आई टीम के कप्तान। पचास ओवर के इस मुश्किल फॉर्मेट में कई युवा खिलाड़ियों पर रहेंगी नजरें। टी ट्वेंटी सीरीज के दौरान बेंच गर्म करने वाले खिलाड़ी मैदान में लौटेंगे तो कुछ नाम टीम से बाहर होंगे। मुकाबले से कुछ दिनों पहले ही BCCI ने भारतीय टीम की PLAYING ILEVEN को लेकर नई अपडेट दी है, जिसके बाद पहले मुकाबले के लिए भारत की PLAYING ILEVEN को लेकर तस्वीर पूरी तरीके से साफ हो गई है। आपको बता दें, टी ट्वेंटी के बाद वनडे सीरीज भी न्यूजीलैंड को हराने के फिराक में धवन एक मजबूत PLAYING ILEVEN को मैदान पर उतारने के फिराक में होंगे। दोस्तों, आपको बता दें, अगले साल भारत में ही पचास ओवर का वर्ल्ड कप होना है, जिसको लेकर तैयारी यहीं से शुरू होनी है। न्यूजीलैंड दौरे पर पच्चीस नवंबर को ऑकलैंड के ईडन पार्क में होने वाले पहले वनडे मैच में काफी नए चेहरे वापसी करते नजर आएंगे, तो वहीं कुछ खिलाड़ियों को वनडे डेब्यू का भी मौका मिल सकता है। वैसे तो टीम इंडिया के कुछ सीनियर खिलाड़ियों को इस ओ डी आई सीरीज के लिए आराम दिया गया है, जिसमें rohit sharma, ViratKohli, KL राहुल जैसे नाम शामिल हैं, लेकिन इनके गैर मौजूदगी में बाकी खिलाड़ियों के लिए अपनी जगह पुख्ता करने का ये एक सुनहरा मौका होगा। अगर बात करें भारत के वनडे स्क्वाड की, तो इनमें से ज्यादातर नाम वही हैं जिन्हें साउथ अफ्रीका के खिलाफ घर पर तीन मैचों की ओ डी आई सीरीज में शामिल किया गया था। हालांकि इसमें घातक तेज गेंदबाज umran malik और युवा कुलदीप सेन दो नए चेहरों को भी जगह मिली है।
ऐसे में अगर पहले वनडे मुकाबले के लिए PLAYING ILEVEN पर एक नजर डालें तो भारत के लिए shikhar dhawan और शुभमन गिल की ओपनिंग जोड़ी पर एक बार फिर टीम को शानदार शुरुआत दिलाने की जिम्मेदारी होगी। हालांकि भारत के मुकाबले न्यूजीलैंड में दोनों ही सलामी बल्लेबाजों को हालात और मुश्किल चुनौतियों से निपटना होगा। वहीं पर जहां हमने टी ट्वेंटी क्रिकेट में SuryakumarYadav को नंबर तीन की भूमिका निभाते देखा था, यहां ओ डी आई में श्रेयस अय्यर को वो रोल दिया जाएगा जो लगातार वनडे मुकाबलों में अपने बल्ले से धमाल मचा रहे हैं। इसके बाद चौथे पर मौजूदा समय में भारत के सबसे बड़े बल्लेबाज बन चुके SuryakumarYadav अपने टी ट्वेंटी के फॉर्मेट को ओ डी आई में भी दोहराने के फिराक में होंगे। हालांकि पंत को भी अब अपनी जगह को पुख्ता करने के लिए बल्ले से जवाब देने का समय आ गया है। अगर वनडे सीरीज में भी ऋषभ परफॉर्म नहीं करते तो फिर इस फॉर्मेट में भी ऋषभ पंत के लिए अपनी जगह बचाए रखना मुश्किल होगा। वहीं हार्दिक पांड्या की गैर हाजिरी में संजू Samson नीचे से आकर फिनिशर का रोल निभाते हुए नजर आ सकते हैं और उनके लिए भी ये काफी अहम सीरीज रहने वाली है। जबकि सातवें पर लॉर्ड शार्दुल ठाकुर भी ग्राउंड पर वापसी करते नजर आएंगे और अपनी गेंदबाजी और बल्लेबाजी दोनों से टीम के लिए योगदान देंगे। इसके अलावा चोट के बाद दीपक चाहर भी वापसी करेंगे और शुरुआती ओवरों में टीम के लिए विकेट निकालने की जिम्मेदारी उनके कंधों पर होगी। उधर काफी समय बाद अब वनडे क्रिकेट में दोबारा कुलचा की वापसी होनी तय लग रही है, जहां युजवेंद्र चहल की लेग स्पिन और कुलदीप यादव की चाइनामैन गेंदबाजी कीवी बल्लेबाजों के लिए एक मुश्किल सवाल पेश करेगी। वहीं पर तीसरे तेज गेंदबाज के लिए अर्शदीप, उमरान और कुलदीप सेन के बीच लड़ाई होगी और इनमें से जिसे भी मौका मिलेगा वो अपना ओ डी आई डेब्यू करता हुआ नजर आएगा। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या भारतीय क्रिकेट टीम न्यूजीलैंड में वनडे सीरीज जीतने में कामयाब रहेगी या नहीं? हमें अपने जवाब नीचे कमेंट में जरूर बताइए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें।